नमस्कार दोस्तों, Nitya Kitchen में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बनाएंगे बिना मोल्ड का चॉकलेट मोदक। इसे घर पर बनाना बहुत आसान है, खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। दोस्तों एक बार आप ज़रूर ट्राई करें और आपका मोदक कैसा बना मुझे कमेंट करके बताना ना भूलें। मेरी यह मोदक की रेसिपी आपको पसंद आए ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल पर आप पहली बार आएँ तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें एवं बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दें ताकि आने वाले नए नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए मोदक बनाना शुरू करते हैं। चॉकलेट मोदक बनाने के लिए यहाँ पर हम 10 रुपये वाला 4 पैकेट Oreo Biscuit लिए हैं। सबसे पहले हम बिस्किट को पैकेट से निकाल लेंगे। ये देखिए, सारा बिस्किट हम बाउल में निकाल लिए हैं। हमें बिस्किट से क्रीम को अलग करना है। इस तरह से बिस्किट लेंगे, बिस्किट को खोलकर इसका क्रीम हम निकाल लेंगे प्लेट में। बिस्किट और क्रीम को अलग कर लिए हैं। क्रीम को रख देते साइड में। चलिए बिस्किट को ग्राइंड करके फाइन पाउडर बना लेते हैं। बिस्किट को ग्राइंड करने के लिए यहाँ पर हम लिए मिक्सी का जार। मिक्सी के जार में इस तरह से हम बिस्किट को तोड़कर डाल देंगे। सारा बिस्किट तोड़कर मिक्सी के जार में डाल दिए। चलिए इसको ग्राइंड करके फाइन पाउडर बना लेते हैं। बिस्किट को ग्राइंड करके फाइन पाउडर बना लिए, इसको निकाल लेते हैं बाउल में। ये देखिए, बिस्किट पाउडर को बाउल में निकाल लिए हैं। चलिए इसका डो तैयार करते हैं। बिस्किट पाउडर का डो बनाने के लिए इसमें हम 4 चम्मच पहले दूध डालेंगे। ये देखिए, 2 चम्मच, 3 चम्मच, 4 चम्मच। पहले इसको अच्छे से मिला लेंगे। इसके बाद फिर दूध कम लगेगा तो हम और डालेंगे। हमें बिस्किट पाउडर का सॉफ्ट डो तैयार करना है। थोड़ा सा दूध और डालेंगे हम। बिस्किट के पाउडर का डो लगाने में हमें 5 चम्मच दूध लग गया। अब इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे घी। ये देखिए, 1/4 चम्मच। इसको डालकर अच्छे से मिला देंगे। बिस्किट का डो बनकर तैयार हो गया। इसको रख देते हैं साइड में। चलिए मोदक का स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। मोदक का स्टफिंग बनाने के लिए यहाँ पर हम जो बिस्किट का क्रीम निकाल कर रखे थे उसको लिए हैं। इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच नारियल बूरा। 1 चम्मच नारियल बूरा डाल दिए। अब 1 चम्मच हम डालेंगे बारीक कटा हुआ काजू बादाम। आप अपने पसंद के अनुसार कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। क्रीम में बूरा और काजू बादाम को अच्छे से मिला देंगे। यहाँ पर हम चीनी का इस्तेमाल नहीं किए हैं। यदि आप चाहें तो 1 से 2 चम्मच चीनी पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं।
ये देखिए, क्रीम का मिश्रण बनकर तैयार हो गया। चलिए मोदक बनाते हैं। मोदक बनाने के लिए थोड़ा सा हम बिस्किट का डो लेंगे। ये देखिए, डो को इस तरह से हाथ पर रखकर हाथ को घुमाते हुए हम गोल कर लेंगे। ये देखिए, हम गोल कर लिए हैं। हथेली से दबाकर इस तरह से हम चपटा कर देंगे इसको। ये देखिए, चपटा कर दिए। अब थोड़ा सा हम लेंगे क्रीम का मिश्रण। मिश्रण को इस तरह से बीच में रखेंगे। ये देखिए, रख दिए। चारों तरफ से इस तरह से उठाकर हम इसको बंद कर देंगे। ये देखिए, हम बंद कर दिए। अब इसको हम मोदक का शेप दे देंगे। वैसे तो मोदक मोल्ड में बनाया जाता है, आज हम बिना मोल्ड का मोदक बना रहे हैं। बिना मोल्ड का भी मोदक बहुत अच्छा बन जाता है। ये देखिए, हम मोदक का शेप दे दिए हैं। अब और अच्छा लगने के लिए यहाँ पर हम लिए हैं फॉक। फॉक से इस तरह से हम डिजाइन कर देंगे। ये देखिए, अगर आपके पास फॉक ना हो तो आप चम्मच का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से चम्मच से भी आप कर सकते हैं। फिर थोड़ा सा हम शेप दे देंगे। ये देखिए, हमारा बहुत अच्छा मोदक बनकर तैयार हो गया। बिना मोल्ड का हाथ से ही हम बनाए, कितना सुंदर दिख रहा है। इसी तरह सारा हम मोदक बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, मैंने सारा मोदक बनाकर तैयार कर लिया। आप देख सकते हैं बिना मोल्ड का कितना अच्छा मोदक बनकर तैयार हुआ है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करें और आपका मोदक कैसा बना मुझे कमेंट करके बताना ना भूलें। आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें एवं बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दें ताकि आने वाले नए नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you.